नमस्कार में शुआनी बिहारी निज में आप सबी का सौगत करते हैं और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जाइफल के बाड़े में भारती मसालों के चर्चे तो विश्यो भड में है और हमारे भारत को मसालों का देश की संग्या दिजाती है कीचिन में ये मसाले सिर्फ खाने का जाय कहीं नहीं बढ़ाते, बलकि सेहत भी बनाते हैं, कई बिमारियों को ठीक करने में मलब करने की भरपूर शक्ति होती है, आज हम इस वीडियो में ऐसे ही एक मसाले जायफल की चचा करेंगे, जिसके अनोखे फायदे देखे गया है, ज जायफल के तरह तरह के घड़े लून उसके अपना कर कई बिमारियों में सुधार लाने में कारगर माना गया है, इसका स्वाध थोड़ा अक्रोड जैसा होता है, इसलिए जायफल का सिवन बहुत कम ही लोग करना पसंद करते हैं, जायफल में ऐसे बहुत सारे कंपाउंड ह होते हैं, जो बिमारी को रोकने और समगर स्वास्त को बढ़ावा देने में मदद करते हैं, जायफल एंटी इंफ्लेमेटरी कंपाउंड से भड़पूर होता है, जिसे मोनो टेरेप्स कहा जाता है, इसमें साबिनीन, टेरिपिनॉल और पिनीन शामिल है, आज के इस वीडि जावा देने, रक्त, शरकड़ा को नियंदरित करने और हिर्दे रोगों के जोखिम काड़को को कम करने में मददगार होता है, इनसोम्या अनिद्र, यानि रात को नीन्द ना आने की समस्या जिन्हें होती है, ऐसे में जायफल का सेवन कायफ्री फाइव दिमंध होगा उन के लिए यह एक अच्छा ऑप्शन है, जायफल में मौझूद एंटी ऑक्सिदेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी और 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 दर्द से राहत दिला सकते हैं, सिर्फ जायफल ही नहीं, बलकि जायफल का तेल भी आपमान स्पेस यूप या जोडों के दर्द के लिए उप हार होता है, घड़ेलू उपाई भी कैंसर के जोखिम को काफी हद तक कम करता है, जायफल उन्हीं घड़ेलू उपचाडों में से एक है, जायफल में मौझूद एसेंशियल ओयल एक एंटी ऑक्सिदेंट की रूप में कारी करते हैं, और कैंसर को रोक सकते हैं, अस्टरडी में जरूरी है कि वक्त रहते इस पर ध्यान देना, जायफल को ट्राइटेर पीन्स का स्रोत माना जाता है, ट्राइटेर पीन्स में इंटी डायविटिक गुन मौझूद होते हैं, जायफल टाइप टू डायविटीज को कंट्रोल करने में मरद करता है, बहतर स्वास्त के ल स्वास्त के लिए बहुत लावकारी होगा, बच्चे हो या बड़े, आँखों से संबंदित समस्यां सभी को प्रभावित करती है, ऐसे में सही वक्त पर ध्यान देना और अपनी आँखों का ख्याल रखना जरूरी है, जायफल का सिवन लावकारी हो सकता है, यह यह प्रोस यह सरदी जुकाम के सिकार हो जाते हैं, क्योंकि उनकी इम्म्यूनिटी कम जोड होती है, ऐसे में जायफल का सिवन इम्म्यून पावर बढ़ाने में मददकार साबित होगा, इसमें विचामिन A, C और E होते हैं, जो इम्म्यूनिटी बढ़ाने में मददकार होते हैं, कम मा के साथ लेने पड़ ये मौत का कारण भी बन सकता है लंबे समय तक जाइफल की जादा खुडाक से अगों को नुकसान होता है इन संभावित हानिकारक साइड इफेक्ट से बचने के लिए बड़ी मात्रा में जाइफल का सेवन करने से बचे आज के वीडियो में बस इतना ही फिर मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकरी के साथ और हम आशा करते हैं कि जाइफल से संबंधित हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आप किसी विशेपर हमसे कुछ और पूछना चाहते हैं तो हमें आपके सवालों के जवाब देने में खुशी होग आप हमें अपने सवाल कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं